नमस्ते दोस्तों, Savita ka kitchen में आपका स्वागत है। आज हम कम तेल में ऐसा नाश्ता बनाएंगे जो खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होगा। फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो उसके लिए यहाँ पर हमने एक कप चावल लिया है, इसे हमने रात भर भिगो करके रखा है। इसे हम छन्नी में अब छान लेते हैं। इस नाश्ते को कभी भी बनाए तो दो से तीन घंटे के लिए चावल को भिगो करके रखें ताकि चावल जो है अच्छे से फूल जाए। तो चावल को हमने छन्नी में छान लिया है। अब इस चावल को हम पीसेंगे। तो उसके लिए हम मिक्सी का जार ले लेते हैं। सभी चावलों को एक साथ नहीं पीसेंगे, आधा ले लेते हैं। दो बार में इसे हम पीसेंगे। इसमें हम पानी डाल करके पीस करके तैयार कर लिए हैं। आप देख सकते हैं, इसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। बाकी जो चावल बचा हुआ है उसे भी हम जार में डाल करके पीस लेंगे। तो चावल को हमने डाल दिया है। अब इसमें हम हरी मिर्च और अदरक को डाल देते हैं। तीखा आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल करके पीस लेते हैं। इसे हमने पीस करके तैयार कर लिया है। अब हम इसमें आलू डालेंगे। तो यहाँ पर हमने दो उबले हुए आलू लिए हैं। इसे हमने रात में ही उबाल करके रख दिया था फ्रिज में। ये ठंडा है आलू। इस आलू को हम छील लेते हैं और छील करके इसे हम तोड़ करके डाल देते हैं, या फिर आप इसे काट करके भी डाल सकते हैं, क्योंकि इसे पीसना है चावल के साथ। तो आलू को हमने छील करके और तोड़ करके डाल दिया है। आलू को पीसने पर घोल जो है गाढ़ा हो जाता है, तो इसमें हम आधे गिलास पानी डाल करके पीस लेंगे। तो हमने इसे पीस लिया है। अब देख सकते हैं कि ये कितना गाढ़ा हो चुका है आलू को डालने पर। अब इस पीसे हुए आलू और चावल को हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। जो हमने चावल पहले से पीस करके तैयार किया है उसी में हम इसे डाल देते हैं। अब इसे हम चम्मच से फेंट लेते हैं अच्छे से, ताकि जो पहले हमने चावल को पीस करके तैयार किया था वो आलू के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इसे हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब इसमें हम कुछ सब्जियां भी डाल देते हैं। तो सबसे पहले हम पत्ता गोभी डाल देते हैं, चॉप किया हुआ है, आप चाहे तो बारीक काट के भी डाल सकते हैं। बारीक कटे हुए प्याज भी डाल देते हैं और इसमें हम बारीक कटे हुए शिमला मिर्च डाल देते हैं। अब हम इसमें चॉप किए हुए गाजर को डाल देते हैं। सब्जियां कम या ज़्यादा आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अब इसमें हम धनिया की पत्ती डाल देते हैं, बारीक काटा है हमने। अब इसमें हम कुछ मसाले भी डाल देते हैं। तो सबसे पहले हम हल्दी पाउडर डाल देते हैं, कलर काफ़ी अच्छा आता है। काली मिर्च डाल देते हैं और स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं। तीखा के लिए लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं। एक चम्मच साबुत और कच्चा जीरा ले लेते हैं। दो चमचा हम सूजी ले लेते हैं, इससे बाइंडिंग काफ़ी अच्छा आता है। तो हमने दो चम्मच ले लिया है। अब इन सभी को अच्छे से चलाते हुए हम मिक्स कर लेते हैं।
ये नाश्ता बहुत ही हेल्दी है और पौष्टिकता से बहुत ही भरपूर है ये। इस नाश्ते को हम बहुत ही कम तेल में बनाएंगे। तो इसे हमने अच्छे से फेंट लिया है, आप देख सकते हैं। अब इसे हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देते हैं। ढक्कन से ढक दिए हैं। पाँच मिनट बाद ढक्कन हटा करके अब हम इसमें मीठा सोडा डाल देते हैं। जो खाने वाला सोडा होता है उसे हम डाल देते हैं। इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, तीन से चार चम्मच पानी डाल देते हैं। घोल भी गाढ़ा है, थोड़ा सा पतला भी हो जाएगा। घोल को हमें ज़्यादा पतला नहीं रखना है, तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मीठा सोडा डालने से ये नाश्ता जो है अंदर से सॉफ्ट बनता है। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब हम पैन को गरम कर लेते हैं। पैन में हम दो छोटे चम्मच तेल डाल दिए हैं और इसमें हम तिल डाल देते हैं, सफ़ेद तिल है ये, और राई डाल देते हैं। टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है तिल और राई से। आपके पास है तो आप ज़रूर डाल दें इसे। तो इसे तड़कने के बाद इसमें हमने जो घोल तैयार किया है उसे हम डाल करके फैला देते हैं। अगर आप पतला बनाना चाहते हैं तो घोल को थोड़ा सा कम डालें, अगर थोड़ा मोटा बनाना चाहते हैं तो घोल को है ज़्यादा डालें। तो इसे हमने डाल दिया है। अब इसे हम ढक देते हैं और पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटा के चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ऊपर से है अच्छे से पक गया है और इस पर हम थोड़ा सा तेल डाल देते हैं ताकि इसे पलटने के बाद नीचे से भी अच्छे से ये सीख जाए। तो अब हम इसे एक बर्तन में निकालेंगे, तो उसके लिए इस पर हम ढक देते हैं और इसे हम पैन को पलट देते हैं। एक तरफ से सेक गया है तो इसे हम दूसरे तरफ से भी सेक लेते हैं। थोड़ा थोड़ा तेल हम किनारे से भी डाल देते हैं। पैन को हिला देते हैं ताकि तेल जो है चारों तरफ अच्छे से फैल जाए। इसे हम तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पे ही सेकेंगे। गैस का फ्लेम हम बिल्कुल लो रखेंगे। इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखा है। लो फ्लेम पर ही अच्छे से पकता है। तो पैन तो गर्म ही था तो उसमें हम राई और तिल को डाल दिए हैं और जो हमने घोल तैयार किया था उसे भी हम डाल देते हैं और डाल करके इसे हम अच्छे से फैला लेते हैं। इसे भी हम लो फ्लेम पे ही करेंगे, हाई फ्लेम नहीं करेंगे, नहीं तो अंदर से ये कच्चा रह जाएगा। अब इस पर हम प्लेट को रख देते हैं और पैन को उल्टा करके नाश्ते को निकाल करके फिर वापस पैन में डाल देते हैं ताकि नीचे से भी अच्छे से सीख जाए। तेल डाल देते हैं चारों तरफ से और इसे हम हिला देते हैं ताकि अच्छे से तेल जो है फैल जाए। ये नाश्ता भी बन करके तैयार हो गया। इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, आपको ये कच्चे चावल की रेसिपी कैसी लगी कमेंट में आप हमें ज़रूर बताइएगा और एक बार ज़रूर इसे बनाइएगा।